नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। ANM 9212 भर्ती में आज कुछ बहनें वाराणसी ज़िले में जो बहनें हों वो मुख्यमंत्री योगी जी से मुलाकात करने के लिए, उनको ज्ञापन देने के लिए ज़रूर प्रयास करें। कल जो रात वाला वीडियो था, शाम वाला, उसमें हमने एक कमेंट भी पिन करके सूचना दे दी थी कि वाराणसी में मुख्यमंत्री जी का आगमन रहेगा और काफ़ी समय तक रहेंगे और उनको ज्ञापन देना संभव है। अगर थोड़ा सा प्रयास कर लिया जाए तो ज्ञापन उनको हम दे सकते हैं और अपनी बात उन, उन तक पहुंचा सकते हैं। पिछले छः से सात दिन से आप देखेंगे कि हम एक ही बात डेली बताते हैं कि सब कुछ शासन स्तर से रुका हुआ है, ना तो विभाग से और ना ही आयोग से। हालांकि मैं ये मानता हूँ कि मैं भी आप सभी की तरह उम्मीद लगा करके बैठा और रहता हूँ। हर हर दिन हमें भी उम्मीद होती है कि शायद आज कुछ अच्छी खबर मिल जाए और उसी तरह से हम आपको भी कुछ बताने का प्रयास करते हैं कि हो सकता है कि शासन से कभी भी फैसला लिया जा सकता है। ये तो पूरी तरह से उनके ऊपर है, कभी भी डिसीजन ले सकते हैं कि नोटिस जारी करके या फिर निर्देश जारी कर दें विभाग के लिए। आप देखेंगे यूपी ट्रिपल एस सी आयोग से एक नई नोटिस जारी हुई है, इंटरव्यू का रिजल्ट है उसमें कई अलग अलग पद के लिए। रात को लगभग जो है ग्यारह पचपन के आसपास वो रिजल्ट साइट पर अपलोड हुआ है। शनिवार का दिन था और रात को ग्यारह पचपन के आसपास। इसी तरह से आज संडे का दिन है, लेकिन शासन के लिए कोई दिक्कत नहीं, वो आज भी अगर चाहे तो आज भी नोटिस जारी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग किसी भी तरह की कोई उम्मीद न करते हुए केवल अपना प्रयास करते रहें, प्रयास करते रहेंगे, कोशिश करते रहेंगे तो ज़रूर अच्छा ही होगा। कल ये कमेंट हमने पिन किया हुआ था कल वाले वीडियो पर, इसके जस्ट पहले वाले वीडियो पर। और जो भी भाई हमारे इस भर्ती में जुड़े हुए हैं उनसे भी अनुरोध है कि अगर आप भी अगर सहयोग कर सकते हैं तो आप भी हमारी बहनों का ज़रूर साथ दें। यहाँ पर देखिए, नमो घाट पर 22 जनवरी को शाम तीन बजे कार्यक्रम का शुभारंभ होगा। इसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और पेट्रोलियम मंत्री की ओर से नमो घाट से दशाश्वमेध घाट तक निकलने वाली बोट रेस के लिए तैयार नावों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा। इसी दिन दशाश्वमेध घाट पर संध्या आरती, चेत सिंह घाट पर लेजर शो, नमो घाट पर सांस्कृतिक कार्यक्रम होगा। इधर मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को लेकर जिला प्रशासन ने भी अपनी तैयारी शुरू कर दी है। बस इसमें ध्यान ये रखना होगा कि जो स्थानीय जनप्रतिनिधि हों, विधायक हों, सांसद हों, उनका हमें सहयोग जरूर लेना है। उनके माध्यम से ही चीज़ें यहाँ पर संभव होंगी और आसानी से हम लोग मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन दे पाएंगे। ऐसे प्रशासन के ऊपर होता है, प्रशासन से हम मिलने के लिए गए, कभी-कभी होता है वो ज्ञापन स्वयं ले लेते हैं, बोलते हैं कि हम मुख्यमंत्री जी को दे देंगे, लेकिन एक बार मुख्यमंत्री जी को स्वयं अपने हाथों से ज्ञापन देने से थोड़ा उसका ज़्यादा प्रभाव रहेगा। मुख्यमंत्री जी को दो तीन पॉइंट ज़रूर बताने हैं कि सर सौ दिन की कार्य योजना में ये भर्ती आपकी शामिल थी और पिछले पाँच से छः महीने से तो हम लोग केवल ज्वाइनिंग लेटर मिलने की उम्मीद लगाए बैठे हैं।
और कितनी बार हम लोग ज्ञापन दे चुके हैं आपको, स्वास्थ्य मंत्री जी को, हर बार हमें आश्वासन दिया जाता है। कोर्ट केस का मैटर था, वो मैटर भी अब पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। अब जो कुछ भी यहाँ पर देरी बताई जा रही है विभाग से कि अभी हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, तो अपने आप ही मुख्यमंत्री जी को इतनी इतना तो उन्हें अवश्य पता होगा कि सब कुछ शासन स्तर से देरी है, तो बस उनके निर्देश भर का इंतजार होगा। बाकी ऐसे अगर हम लोग इंतजार करते रह गए, अभी कल देखिए हमने बताया भी था कि एक दो फरवरी को केस लगा है, अब उसको लेकर के बेवजह भ्रम फैलाया जा रहा है कि ईडब्ल्यूएस में कोई सुनवाई होनी है। ईडब्ल्यूएस का कोई भी मैटर दो फरवरी को अगर लगा भी होगा तो कोई ऐसा नया नया केस होगा उसकी हमें जानकारी नहीं है, लेकिन दो फरवरी को एक तेरह चार सौ तिरपन वाला केस है और अभी उसमें जो है सुनवाई हुई नहीं है। उसमें इसके पहले यह था कि आयोग जो है जवाब लगाए उसमें, तो उससे कोई मतलब आप लोगों को नहीं है। केवल आप लोग अपनी ज्वाइनिंग पर फोकस करें, अपने ज्वाइनिंग को ही लेकर के आप लोग प्रयास करें। जितनी जल्दी यहाँ पर ज्वाइनिंग हो जाए उतना अच्छा है। कुछ लोग ये भी आपको बता रहे होंगे कि अगर जनवरी में नहीं हो पाया तो सीधे मार्च में होगा। ऐसा किस वजह से? ऐसा थोड़ी होता है। और एक चीज़ और देखिए, अगर सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस में अगर, चूँकि आप देखेंगे कि जो एमएलसी वाला चुनाव है उसको लेकर के कुछ समय पहले आप सभी को बताया जा रहा था कि आचार संहिता लगी हुई है। एमएलसी का चुनाव पूरे प्रदेश भर में नहीं होता है, कुछ जिलों में होता है। तो उस आचार संहिता से आपके Joining Letter vitaran पे कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत होगा तो उन जिलों में नियुक्ति पत्र वितरण नहीं कराए जाएंगे, बाकी जिलों में कराए जा सकते हैं। ऐसा पहले भी हुआ है, एक बार उपचुनाव चल रहा था, अगर आप में से कुछ लोग अगर जानते होंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में, तो उन जिलों के अभ्यर्थियों को जहां पर आचार संहिता नहीं लगी थी उन जिलों में भेज करके नियुक्ति पत्र दिए गए थे, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सब कुछ सरकार के हाथ में होता है। नहीं तो तीस जनवरी को चुनाव समाप्त हो जाएंगे, उसके बाद एक दो दिन के बाद करा सकते हैं नियुक्ति पत्र वितरण समारोह। लेकिन मार्च में होगा ऐसा कुछ भी नहीं, ऐसा हम लोग मान करके क्यों चलेंगे पहले से, और किस लिए मार्च में होगा। और अभी जो न्यूज़पेपर में दिया हुआ था कुछ दिन पहले कि जनवरी, फरवरी और मार्च तीनों महीने नियुक्ति पत्र वितरण कराए जाएंगे। ANM 9212 भर्ती की ही उम्मीद थी कि इस महीने हो सकता है, बाकी और किसी भर्ती की तो उम्मीद पहले से पहले से भी नहीं थी कि इस महीने कोई नियुक्ति पत्र वितरण करवाए जा सकेंगे। आज पूरे दिन के लिए हम लोग फिर से ट्विटर अभियान में जुड़े रहेंगे। आपको जब समय मिले तब आप ट्वीट्स करते रहें अधिक से अधिक, और पहले ट्वीट्स कर लें जब आपको लगे। कुछ कमेंट आए थे कि हमारा जो ट्विटर आईडी है वो ब्लॉक हो गया, तो हो सकता है कि आपने बहुत ज़्यादा ट्वीट कर दिया हो, तो लगभग चालीस पचास साठ तक कम से कम ट्वीट कर दें आप। उसके बाद रीट्वीट करिए आप, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, कोई दिक्कत नहीं है। ट्वीट अगर आप ज़्यादा करते हैं तो उसमें थोड़ा सा कभी-कभी दिक्कत हो जाता है, अकाउंट सस्पेंड होता है, ब्लॉक नहीं होता है, फिर वो ऑटोमेटिक चालू हो जाता है बाद में।
बाकी इतनी जल्दी अकाउंट सस्पेंड नहीं होता जब हम बहुत ज़्यादा ट्वीट करने लग जाते हैं उसी समय। और एक चीज़ आप लोग विशेष ध्यान रखें, कल बहुत ज़्यादा गलतियां तो नहीं हुई हैं, लेकिन कुछ थोड़ी बहुत दो चार परसेंट गलतियां हुई हैं कि हमारा हैशटैग गलत हो गया या फिर हम टैग लगाना भूल गए। तो यही सेम हैशटैग यूज करना है, सेम यही हैशटैग यूज करना है। और भले ही अपना कल हैशटैग ट्रेंडिंग में ना आ पाया हो, लेकिन जिन लोगों ने भी प्रयास किया आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग कल कोशिश नहीं कर पाए तो आप सभी से भी निवेदन है कि आप लोग आज की मुहिम में जुड़े, आज कोशिश ज़रूर करें। बाकी विभिन्न ग्रुपों में और सभी जो अपडेट देने वाले भाई बंधु हैं उन लोगों से भी आग्रह है कि आप लोग भी दो चार दस ट्वीट ज़रूर कर दें। ट्विटर का जो समय है पूरा दिन है, मतलब आप अभी से स्टार्ट कर सकते हैं, पूरे दिन भर आप कर सकते हैं, रात तक आप कर सकते हैं, पूरे दिन के लिए रहेगा। आप अपने सुविधा अनुसार आपको जब समय मिले आप उस समय कर लीजिएगा। और कुछ बहनें हमारे वाराणसी की, आप मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए ज़रूर कोशिश करें, क्योंकि आज आप लोग प्रयास करेंगे तो उनको ज्ञापन दे पाना संभव होगा। काफ़ी समय तक उनका कार्यक्रम है तो इस वजह से पूरी संभावना रहेगी। लगभग दो ढाई बजे के आसपास से आप लोग कोशिश करना स्टार्ट करें, दो बजे के आसपास से तीन बजे से उनका कार्यक्रम है तो चार बजे के आसपास तक उनसे मुलाकात हो सकती है। या फिर आज जब भी हो जाए आप लोग कोशिश करते रहें, क्योंकि वो काफ़ी समय तक रहेंगे। आप देखेंगे कई कार्यक्रम में काफ़ी समय तक रहेंगे, तो पूरी कोशिश करिए जब तक भी मुलाकात हो पाए। और अगर शासन को नोटिस जारी करना होगा तो उनके लिए संडे से कोई दिक्कत नहीं है, वो आज भी निर्देश दे सकते हैं, वो आज भी नोटिस जारी करवा सकते हैं। बाकी अभी Joining Date को लेकर के या नोटिस को लेकर के कोई भी कंफर्म सूचना नहीं है। वीडियो को आप सभी शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग हमारी इस मुहिम में जुड़े। और ये मुहिम है आप सबकी ज्वाइनिंग को लेकर के। धन्यवाद।